इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Rafle 550 Tablet एक एंटीबायोटिक है जो हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी का इलाज करती है, जिसमें लिवर ब्लड से हानिकारक टॉक्सिन निकालने में विफल रहता है, जिससे मस्तिष्क को नुकसान पहुंच सकता है। लक्षणों में भ्रम, मांसपेशियों की समस्याएं, बोलने में कठिनाई और कभी-कभी कोमा में पहुंच जाना शामिल हैं। Rafle 550 Tablet को वयस्कों और बच्चों में डायरिया यानी कि आईबीएसडी के साथ संक्रामक डायरिया और इरिटेबल बाउल सिंड्रोम के इलाज के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। इस दवा का इस्तेमाल अकेले या अन्य दवाओं के साथ किया जा सकता है। इसे खाने के साथ या उसके बिना लिया जा सकता है। अच्छा होगा कि रोज एक ही समय पर इसे लें। डॉक्टर द्वारा दी गई खुराक और अवधि अनुसार ही इसका इस्तेमाल किया जाना चाहिए। सर्वाधिक लाभ प्राप्त करने के लिए इसे हर रोज एक ही समय पर लें और तब तक लें जब तक के लिए डॉक्टर ने डॉक्टर ने आपके लिए अपनी पर्ची पर लिखा है। इसका सेवन जल्दी बंद कर देने से संक्रमण दोबारा हो सकता है और फिर इलाज में कठिनाई होती है। Some people may develop side effects like vomiting, headache, dizziness and nausea. ये साइड इफ़ेक्ट आमतौर पर अस्थायी होते हैं और इलाज के दौरान दूर हो जाते हैं जब आपका शरीर दवा के अनुसार एडजस्ट हो जाता है। अगर ये साइड इफ़ेक्ट आपको परेशान करते हैं या नहीं जाते हैं तो डॉक्टर से परामर्श करें। इस दवा के कारण आपका मूत्र का रंग लाल हो सकता है, लेकिन यह सामान्य और हानिरहित है। यदि आप गर्भवती हैं, स्तनपान करवा रही हैं, लिवर, किडनी या हृदय की किसी समस्या से पीड़ित हैं या आपको किसी एंटीबायोटिक दवा से एलर्जी है तो इस दवा से इलाज शुरू करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को इस बारे में बताना चाहिए। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।